हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो मीतोस कोक बूक, आज है आपणे बनावीशू शरगवानुशाक, सरगवानुशाक तमें बत्धाये कणिवार बनावीशू जहसे, पड़ आ सरगवानुशाक में आपणे एकदम नवी रिते मसालों करी अने तैहार करीशू, तो बिलकोल बनावानी रसीपी, जो तमने मारी रसीपी योग गमती होई, तो मारा वीडियो ने लाइक करजो, वदूमा वदू शियर करजो, अने नवा नवा वीडियो जने साथी पेला जुवा मांटे मारी चेनल मितोस कुक बूक ने सब्सक्राइब करी, बैल आइकन ने जरूरती प प्रेस करजो, जेथी मारा दरेक नवा वीडियो नी जानकारी साथी पेला तमने मले, तो होवे साथी पेला सरगवानी शिंग नू शाक बनावा मां टेमी या पांच नंग जेटली सरगवानी सिंग लिदी छे, तो या में ताजित सरगवानी सिंग लिदी छे, अना रितना कट करी ऐने थोड़ो आ रिते के चीशू अटले चालनो भाग निकटी जाए पाच्छी आपड़े पाँचनी साइट पर आज री ते कट लगा भी अने खेची शू एटले जेती यनी चालनो भाग निकटो जाए अने हुए आपड़े आंगडीनी साइज ना सरगवानी सिंग ना कटका करी लेशु औने कटका करता जई अने जे छाल नो भाग नी कड़े एने आरीते खेची ने काडता जई शु तो बस आज रीते आपड़े बदी चिंग ना कटका करी लेवाना छे तो तमने जेवडी लिजना कटका करती जाऊचु अने छाल नो भाग आ रिते काटती जाऊचु तम्हें जो है शकोछो आज रीते आपणे शरगवानी बदित सिंग ने कट करीले दी छे आपड़े आ सरगवानी सिंग ने बाफवा माटे एक कुकरमा उमेरी देशु अने साथे ज एनी अंदर आ अर्दी टी स्पून जेटलू नमक उमेरीशु और अर्दी टीस्पून जेटलो हर्दर पावडर उमेरीशु नमक उमेरवा थी आपणी सींग छे ए खावा मा बिल्कुल फिक्की ने लागे आपणी सींग नो कलर एकदम सरसाव से तो हवे आपड़े एक थी डोड गलास चेटलू पाणी उमेरी मिडियम फ्लेम पर फक्त एक कज विसल करी लाइशू तो यह खास तमारे आ सिंग ने बाफा माटे एक कज विसल करवानी छे हवे आपड़े सिंग बाफाई छे त्यां सुधीम आपड़े टेस्टी मसालो तयार करी शू इना माटे आपड़े एक पेन नी अंदर एक चमची जेटलू तेल गरम करवा माटे मुखी शू तेल गरम थाई एटले इनी अंदर बे टेबल स्पून जेटलो बेसन उमेरी बेसन ने अपड़े सारी रिते सेकी लेशू गेसनी फ्लेम ने एक दम स्लो राकी अने आपड़े आ बेसन ने सेक वानो छे तो या त्रोण थी चार मिनिट सु धी में बेसन ने एक दम सारी रिते सेकी लेदो छे तो हवे आपड़े आ पेन ने नीचे लेए लेशू अने थोड़ो बेसन ने ठंडो थवा देशू बेसन थोड़ो थंडो थाई एटले आपड़े इनी अंदर त्रों टेबल स्पून जेटला यामे सफेत तलनो भुको करीने लिदो छे एने उमेरी शू अने त्रों टेबल स्पून जेटलो में या सेकेला सिंग दाणानो भुको करीने लिदो छे एने उमेरी शू साथे में चियाँ 1 टेबल स्पून जेटली वड़ी आरी ली देचे एने उमेरीशू वड़ी आरी नो स्वाद आमा सालामा एक दम सरस लाखसे हवे आपडेनी आंदर 2 टेबल स्पून जेटलो धाणाजीरू पावडर उमेरीशू धाणा जीरोनु प्रमाण आ मसाल आमा वदारे राखवानू छे साथे अर्दी चमची जेटलो हर्दर पावडर अने डोड चमची जेटलो आपड़े कश्मीरी लाल मर्चू उमेरी शू तिक्कू तमे तमारा टेश प्रमाण वदू उच्छू करी शको छो अर्दी चमची जेटलो गरम मसालो आने स्वात प्रमाण आपड़े नमाकू मेरी देशू आने हवे आपड़ा आनी अंदर एक टेबल स्पून जेटलो गोडू मेरी शू साथे ज आपड़े एक चमची जेटलो लिम्बुनो रसू मेरी देशू अने हवे आपड़े आनी अंदर वनफोर्थ कप जेटला जीना समारेला धाणा उमेरी अने बद्दीज वस्तुओने सारी रिते मिक्स करी लेशू आ मसाला ने तमें एक वार बनावी अने दस्ती बार दिवस्तो दी फ्रेज मां स्टोर पन करी शको छो पछी जियारे तमारे कोई पन भरेलू शाक बनाव होई त्या रे ये भरेला शाक मा तमे आ मसाला नुप्यार करी शको छो यहां बद्दीज वस्तू अने सारी रिते मिक्स करी लिदी छे तो यहां आपड़ो एकदम टेस्टी मस्तालो बिल्कुल तई आर चे तो आने साइट पर राखी शू अने आपड़े सरगवाने चेक करी लेशू तो यहां कुकर नो प्रेशर मेनी जातेज रिलिस तवा दी तो हवे आपड़े पाणी बिल्कुल ने फेकिये एनो आगड़ आपड़े ग्रेवी माटे यूज करी शू तो हवे आपड़े एक कड़ाईनी यां दर गेसनी मीडियम फ्लेम पर चार टेबल स्पून जेटलू तेल गरम करवा माटे मुकी शू तेल आपड़ू सारी रिते गरम थाई एले गेसनी मीडियम ने एकडम स लू रंकी अरदी टीस्पून जेटली राई अने अरदी स्पून जेटलू जीरं उमेरी शू वन पोर्ट टी प्रॉण मिनित मां टेस्ट स्लोफ लेंपर सोते करी लेशू तो लसल नो काचो टेस्ट निक डिजे तियां सुधी आपणाने सोते करवानू छे तो हवे एकदम सरस रिते अपड़ु वगार सोते था इज्या है एला अपणे इनी अंदर या में त्रॉण मीडियम सैजना टमे टमेटाने चोपर मां चोप्त करीने लिदा छे एने उमेरी देशू अने साथे आपड़े वन फूर्ट टीस्पून चेल्लू नमक उमेरेशू नमक अईया खुबज द्यांती उमेर जो आपणेचे मसालो बनावियो एमा पण नमक उमेरेलू छे अने साथे आपणेचे सरक गुबबाफियो एमा पण नमक उमेरेलू छे तो हवे आपणा टमेटा सोफ्ट थाए त्यां सुधी आपड़ाने कुक करीशू तो बेथी त्रोण मीनिट में टमेटाने एकदम सारे रिते सोफ्ट थवा दीदा अने टमेटा सारे रिते कुक थाई जाए एलल्ला आपणे अन्दर जे तैयार करेलो मसालो छे बदोज मसालो उमेरी दैशू तो आज आपणे मसालो बनावियो छे एनने तमे कोई पण भरेला शाक मा अथ्वादो तमे कोई रेग्यूलर शाक बनावियो छे एमा पण जो बे चमची जेटलो आ मसालो उमेरी दो तो शाक्न स्वाद सो गणवधी जतों है छे आपने मसालाने टमेटा साथे एकदम सारे रिते मिक्स करी लए शुँ तो ओवे यहां तमे जोई शको छो में बदुच एकदम सरस रिते टमेटा साथे मिक्स करी ले दुछे आपणी अंदर अर्धा ग्लास जेटलू पाणी उमेरी फरी थी आपने मिक आपने बेज मिनिट माटे मीडियम फ्लेंपर कुक करी शुट आपने जे शरगवो बाफी ने राख्यों चे पाणी सही तज आपने बदोच सरगवो शाकमा उमेरी देशु आने हवे आपने एकदम हडवाहा थे मिक्स करी लेशु तो एकदम सरस रिते बद्दुच मिक्स करी लेवानों चे तो यहां जे तमे शरगवो बाफ योईनी अंदर जो पाणी गोच्छु उमेरी होई तो यहां तमे पाणी थोड़ू वधारे उमेरी दे जो हुआ ग्रेवी वाड़ू शाक बना उच्छु एल्ले पाणी नू प्रमाण में थोड़ू वधारे जराख्यु अपने धाकान धाकी अने 3-4 मिनिट माटे कोक करी लेशू मीडियम फ्लेम पर तो यहां 3-4 मिनिट जो हो समय धायो चुने तमे जोई शकोचो एक दम सरस तेलू पर हावी गयो छे तो वच्चे एक वाड़ू धाकान खोली अने आसाक ने में चलावी लिदू होतु जेती ए एकदम सरस सुगन पर आवी रही छे अने एकदम सरस आपणी ग्रेवी पर घट थाई गयी छे आ ग्रेवी हजी ठंडी था शेटले बदारे घट था शे तो हवे आपड़ू यहां साक तयार छे तो आसाक ने आपड़े सर्विंग प्लेट माल लाई अने सहु करी लेशू त इतलू टेस्टी आसाक बनियो छे तो जो तमने आज नी मारी आ रेसिपी गमी होई तो मने कोमेंट शेक्षन मा जरूर थी जणाव जो साथे ज मारा वीडियो ने लाइक कर जो वधू मा वधू शेर कर जो अने नवा नवा वीडियो जने सवती पेलला जूवा माटे मारी च